उससे कहता है कि उसके सूरज को पंप करने का टाइम हो गया है। उन सारे मैंटरिन डख का माना था कि पेंगली ही सूरज को उगाता और डुबाता है। डखमस उस पे हशने लगता है कि वो उससे डर कर भाग गया। वो अपने सभी ग्रूप्स की आर्मी से कहता है कि वो सब वहाँ पास की क्रूज में आराम करेंगे। इधर मिस्टनॉट के घर पे कॉपर नजर रख रहा था क्यूंकि उसे वो पसंद आ चुकी थी। तभी वो देखता है कि वो दोनों चूर वहाँ भी पहुँच गये हैं। निक मिस्टनॉट के घर के बाहर रखे सामान को खोनने की कोसिस करने लगता है। तभी कॉपर आकर उन्हें पकड़ लेता है। औरमिस्टनॉट को जाकर बताता है कि ये लोग उसके घर पे चोरी करने वाले थे। पर मिस्टनॉट उन्हें कॉपर से बचा लेती है और कहती है कि वो इसे छोड़ दे क्यूंकि ये उसी के आधमी है। कॉपर उन्हें वहीं छोड़ कर चला जाता है। वो दोनों मिशनॉट को उन्हें बचाने के लिए थैंक्स बोलते हैं, पर वो उन्हें एक डग की तस्वीर देती है, जो लॉंजवे की होती है, और कहती है कि ये एक बहुती रेयर डग है, और उन्हें वो पकड़कर उसके पास लाना है.